Hello guys, welcome back to new video. तो गाइस सबसे पहले आप यहाँ पे बिल्कुल लाइव प्रूफ देख सकते हो, मुझे दोबारा से Axis Bank की ऐप की तरफ से दोस्तों यहाँ पे एक लाख चौबीस हज़ार रुपये का लोन जो है प्रोवाइड किया जा रहा है। ये जो लोन है दोस्तों प्री अप्रूव्ड है, मुझे इसके लिए कोई भी डॉक्यूमेंट या फिर कोई भी ऐसी वीडियो के वाई सी, फिजिकल के वाई सी कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। ये लोन दोस्तों मुझे जो है यहाँ पे थर्ड टाइम मिल रहा है, Axis Bank की ऐप से ही मिल रहा है दोस्तों, ठीक है। काफ़ी भाई कमेंट भी आ रहे थे मेरी वीडियोस को देख के, क्योंकि ऑलरेडी जो मैं इसके ऊपर दोस्तों दो से तीन वीडियो बना चुका हूँ। तो काफ़ी कमेंट मुझे देखने को मिलता है कि हमें तो यार ऑफर मिल ही नहीं रहा है, हमें तो जो यहाँ पे जो है ऑप्शन आ ही नहीं रहा है। तो देख लो भाई, मुझे थर्ड टाइम ऑफर आ रहा है। अगर तुम Axis Bank की ऐप यूज़ करते हो तो तुम्हें भी ये ऑप्शन जरूर से आया होगा दोस्तों। तो गाइस मैं चाहूँ तो इस अमाउंट को दोस्तों पाँच मिनट के अंदर जो है अपने बैंक अकाउंट के अंदर ट्रांसफर करवा सकता हूँ दोस्तों, ठीक है। क्योंकि प्री अप्रूव्ड है, इसके लिए आपको कोई भी डॉक्यूमेंट या फिर कोई भी फालतू की आपको जो है इन्फॉर्मेशन डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि ये अमाउंट आपको कैसे लेना है, इसके ऊपर कितना इंटरेस्ट ऑफ रेट आपको पे करना पड़ेगा, कितनी आपकी ई एम आई हो जाएंगी। एंड सबसे जो मेन चीज़ है, जब भी आप कोई लोन लेते हैं दोस्तों, चाहे वो आप इस ऐप से ले या फिर आप किसी भी ऐप से ले, बेसिकली ये जो है आपको डायरेक्ट जो Axis Bank से मिल रहा है, तो यहाँ पे आपको कोई भी दिक्कतबाजी नहीं आएगी। बट दोस्तों हर लोन के ऊपर ना सबसे मेन चीज़ क्या होती है, फोरक्लोज चार्जेस। अगर दोस्तों आप कोई लोन लेते हैं, आपको ये जरूर देखना है कि उसके ऊपर फोरक्लोज जो चार्जेस है वो कितने परसेंट लिए जा रहे हैं। तो जानेंगे इस वीडियो के अंदर फुल प्रोसेस के यहाँ पे कितने परसेंट लोन के फोरक्लोज पे चार्जेस लिए जा रहे हैं, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट मुझे लग रहा है, ठीक है, एंड कितनी ई एम आई मैक्सिमम मैं यहाँ पे करवा सकता हूँ। तो अगर ये जानना चाहते हो इस वीडियो को एंड तक देखें। तो ये वीडियो अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे, वीडियो को लाइक जरूर कर देना। तो चलिए दोस्तों वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइस इस ऑफर को देखने के लिए सबसे पहले आपको जो Axis Bank की ऐप के अंदर जाना है। एंड यहाँ पे दोस्तों जैसे कि मेरे पास यहाँ पे दो क्रेडिट कार्ड है Axis Bank के, एक क्रेडिट कार्ड है दोस्तों मेरे पास प्रिविलेज क्रेडिट कार्ड दोस्तों, दूसरा क्रेडिट कार्ड है Flipkart Axis Bank credit card. तो दोनों ही क्रेडिट कार्ड के ऊपर आप one by one offer check कर सकते हो। तो मुझे जो ऑफर आ रहा है वो पहले क्रेडिट कार्ड के ऊपर आ रहा है, जो कि मेरा प्रिविलेज क्रेडिट कार्ड है। जब मैं इसको ओपन करता हूँ तब मेरे को जो है ऑफर दिखाई देता है। एंड इसके ऑफर के सेक्शन में जाऊँगा तब भी मुझे जो ऑफर ये दिखाई देगा। बट जब मैं फ्लिपकार्ट वाले Axis Bank credit card के पास क्लिक करके ऑफर में जाता हूँ तो वहाँ पर मुझे ये जो लोन का ऑफर है नहीं दिखाई देता। बेसिकली जो ऑफर है ना हमें क्रेडिट कार्ड के बेस पे ही मिलता है। अगर आपके पास मल्टीपल क्रेडिट कार्ड है या फिर एक या दो क्रेडिट कार्ड है तो आपको Axis Bank की ऐप के अंदर ये लोन का ऑफर हर महीने, दूसरे महीने या तीसरे महीने के बाद ना आपको जो आपको प्री अप्रूव्ड ऑफर है ना वो आती रहती है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे मेरे पास ये काफ़ी बार आ चुका है दोस्तों, अभी तक मैंने इससे एक भी बार लोन लिया नहीं है दोस्तों, ठीक है, क्योंकि मुझे अभी तक जो है ज़रूरत नहीं पड़ी। अब दोस्तों मैं आप लोगों को यहाँ पे चेक करवाता रहता हूँ टाइम टू टाइम कि आपको जो है ऐसे लोन के ऑफर आ रहे हैं तो आप भी इनको चेकआउट कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर इस ऑफर को अवेल करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं just for you now available loan instantly thanks your great credit score. तो इस ऑफर को लेने के लिए सबसे पहले आपको जो अवेल ऑफर पे क्लिक करना है। तो जैसे दोस्तों आप अवेल ऑफर पे क्लिक करते हो तो यहाँ पर जो है इनका ई एम आई कैलकुलेटर खुल के आ जाता है। इस कैलकुलेटर के अंदर आप यहाँ पे देख सकते हैं एक लाख चौबीस हज़ार अमाउंट है टोटल जो हम यहाँ से उठा सकते हैं, बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं। बट आप चाहो तो यहाँ पे इससे कम भी ले सकते हैं। अगर मैं इसको कम करना चाहूँ, मैं इसको फिफ्टी थाउजेंड पे कर देता हूँ, ठीक है। तो मैंने इसको फिफ्टी थाउजेंड पे कर दिया।
अब यहाँ पे दोस्तों जैसे मैंने इसको फिफ्टी थाउजेंड पे किया, उसके बाद यहाँ पे जो टेनर्स है चौबीस मंथ का कम से कम है, उसके बाद जो है छत्तीस मंथ है एंड इसके बाद जो है अड़तालीस महीने का मैक्सिमम आपको टाइम मिल जाता है। उसके बाद नीचे आप सेक्शन नंबर दो में जाओगे तो यहाँ लिखा लोन की समरी अकाउंट सिलेक्शंस। तो यहाँ पे रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है sixteen point two percent, E M I कितनी है चौबीस सौ सैंतालीस पॉइंट सिक्सटी थ्री पैसा दोस्तों। अब यहाँ पे दोस्तों नीचे लिखा हुआ fees, one time processing fees लग रही है वन थाउजेंड। अगर आप यहाँ पे फिफ्टी थाउजेंड लोन ले रहे हो तो आपको यहाँ पे एक हज़ार रुपया प्लस जी एस टी आपको प्रोसेसिंग फीस देनी पड़ेगी। ऑलमोस्ट ये टू परसेंट या ढाई परसेंट हो सकती है दोस्तों। अब यहाँ पे लोन डिसबर्सल अकाउंट आपको ऐड करना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे हमने पचास हज़ार रुपये यहाँ पे सेलेक्ट किया, चौबीस मंथ हमने सेलेक्ट किया, उसके बाद जो अमाउंट रेट ऑफ इंटरेस्ट का है वो है सिक्सटीन पॉइंट टू परसेंट दोस्तों, ठीक है। ई एम आई हमारी बन रही है चौबीस सौ सैंतालीस पॉइंट सिक्सटी थ्री पैसा की एंड जो इन्होंने प्रोसेसिंग फीस लगानी है वो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं। अब सबसे पहले अमाउंट लेने के लिए आपको एक बार अकाउंट यहाँ पे ऐड करना पड़ेगा, देन आपका अकाउंट यहाँ पे फैच किया जाएगा, यानी कि वहाँ पे वो वेरीफाई किया जाएगा, उसके अकाउंट के अंदर एक रुपया जो है क्रेडिट किया जाएगा या वहाँ से डेबिट किया जाएगा। अगर डेबिट होता है तो आपको टू से थ्री वर्किंग डेज के अंदर रिफंड मिल जाता है, अगर क्रेडिट किया जाता है तो आपको वापस देने की जरूरत नहीं है, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पे जैसे दोस्तों मैं यहाँ पे आता हूँ, इसके बाद मैंने जो है दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं आपसे अकाउंट नंबर मांग रहा है, कंफर्मेशन मांग रहा है अकाउंट नंबर की, I F S code मांग रहा है, तो ये जो है मैंने यहाँ पे डाल दिया। उसके बाद डालने के बाद अकाउंट जो है मेरा वेरीफाई हो चुका है। देन इसके बाद जो हमारी एप्लीकेशन है एक तरह से सबमिट हो चुकी है। अब सिर्फ हमें जो है यहाँ पे दोस्तों फाइनली इस अकाउंट को सिलेक्ट कर लेना। दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं मनी रिसीव भी हो चुके हैं एक रुपया। तो वेरीफाई होने के बाद अकाउंट नंबर यहाँ पे नीचे की तरफ आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक है। यहाँ पे अकाउंट नंबर हमारा आ चुका है। देन उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या होगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं apply for loan easy three steps. अब यहाँ पे दोस्तों अकाउंट नंबर हमने ऑलरेडी ऐड कर दिया है, सिर्फ टिक मार्क पे क्लिक करना है और यहाँ पे एम पिन आपको जो है डालना पड़ेगा डिस्पर्सल के लिए। जो भी इस ऐप के अंदर आपने एम पिन बनाया होगा वो जस्ट आपको यहाँ पे पुटअप करना है। जैसे ही ये सब कर लेते हैं दोस्तों, ठीक है, आप उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं जो भी आउटस्टैंडिंग है, प्रिंसिपल है, इंटरेस्ट ऑफ रेट है, या फिर आपकी जो भी ईएमआई है, पूरा की फैक्टर जो है आपके सामने यहाँ पे जो है वन बाय वन आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पहली ईएमआई आपकी जो है कितने अमाउंट की कटेगी, कितना उसके ऊपर रेट ऑफ इंटरेस्ट होगा एंड ईएमआई का अमाउंट कितना। दोस्तों यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हो। तो मैंने जो है सारे के सारे स्क्रीनशॉट यहाँ पे जो है आप लोगों को दिखा दिए हैं दोस्तों, देख सकते हैं जितनी भी ईएमआई बन रही है वन बाय वन यहाँ पे आप देख सकते हैं। ट्वेंटी वन ईएमआई तक मैंने जो स्क्रीनशॉट लिए थे, उसके बाद तीन ईएमआई बचती हमारी। अब यहाँ पे दोस्तों जो हमारा ई एम आई शेड्यूल है, ठीक है, की फैक्टर्स है जो भी, इसके अंदर कुछ पैरामीटर्स ऐसे हैं जो कि आपको जाना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, आप पचास हज़ार रुपये का आप लोन अमाउंट ले रहे हैं, total interest charges during the entire tenure आपको देने पड़ेंगे आठ हज़ार सात सौ तरतालीस रुपये सत्रह पैसे, जो कि आपको पूरे चौबीस महीने हमने सेलेक्ट किया तो चौबीस महीने के अंदर आपको आठ हज़ार सात सौ तरतालीस रुपये एक्स्ट्रा देना पड़ेगा पचास हज़ार के ऊपर दोस्तों। अब यहाँ पे आपको हज़ार रुपये जो मैंने आपको बताया कि प्रोसेसिंग फ़ीस भी लग रही है दोस्तों।
इसके बाद नेट जो डिस्पर्सल अमाउंट है इस पचास हज़ार में से आपका पूरा का पूरा पचास हज़ार रुपया आपको देखने को मिल जाएगा। बट आपको जो रिवर्स होगा, आपने आपसे जो लिया जाएगा वो होगा total fifty eight thousand seven hundred forty three rupees दोस्तों। अब जैसे ही दोस्तों आप ये चीज़ चेक कर लेते हैं, उसके बाद दोस्तों आगे ना ईएमआई शेड्यूल और की फैक्टर के अंदर ही टेनर्स मिल जाते हैं। देख सकते हैं चौबीस मंथ का हमने टेनर सेलेक्ट किया है, ठीक है। और जो इंटरेस्ट ऑफ रेट है वो आपका ईयरली ही लगता है दोस्तों, ठीक है। और अमाउंट हमारा जो बन रहा है वो चौबीस सौ सैंतालीस का बन रहा है, जो कि ईएमआई अमाउंट है। इसके बाद दोस्तों आपको इसके अंदर कुछ चीज़ें देखनी बहुत ही ज़रूरी है, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, अगर दोस्तों आप यहाँ पे कोई भी ईएमआई लेट करते हो, आपकी ईएमआई बाउंस हो जाती है, तो चार्जेस जाने बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पे लिखा हो कि अगर एक रुपये से लेकर पाँच सौ रुपये तक है तब तो कोई आपको चार्जेस नहीं देना पड़ेगा। अगर आपका जो ईएमआई है पाँच सौ रुपये से लेकर पाँच हज़ार तक है तब आपको पाँच सौ रुपये चार्जेस देना पड़ेगा लेट फीस का। अगर दोस्तों आपका पाँच हज़ार से दस हज़ार के बीच का अमाउंट है, ईएमआई है, तो आपको लगेगा साढ़े सात सौ। और अगर आपका टेन थाउजेंड से ऊपर है कुछ भी अमाउंट तो आपको पड़ेगा यहाँ पे बारह सौ, आपको एक्स्ट्रा यहाँ पे जो है इंटरेस्ट ऑफ रेट लगेगा लेट फीस के ऊपर दोस्तों, ठीक है। अब यहाँ पे ये चीज़ आप लोगों ने देख ली दोस्तों। इसके बाद जो है अगला जो फैक्टर क्या कहता है कि over limit, over limit use करने पे भी आपको जो है फाइव हंड्रेड तक का मैक्सिमम चार्जेस यहाँ पे लग सकता है। इसके बाद दोस्तों अगर आपने चेक के थ्रू कोई ईएमआई भरी है, लाइक आप ईएमआई तो वैसे ऑटो डेबिट होगी, यहाँ पर तो आपको कोई चेक वगैरह नहीं चलेगा, बट इन केस अगर आपने चेक के थ्रू ईएमआई भरी है और आपका जो है यहाँ पे चेक वगैरह बाउंस हो जाता है दोस्तों, ठीक है, तब आपको वहाँ पे दोस्तों जो है पंद्रह सौ रुपये will be applicable, यानी कि दो परसेंट का चार्ज लिया जाएगा आप लोगों से, ठीक है। तो काफ़ी तगड़ा चार्ज हो जाता है। इसके बाद यहाँ पे आता है foreclose charges. In case आप लोन ले लेते हैं, आपका लोन अच्छे से चल रहा है, आपके पास कहीं से पैसा आ जाता है और आप चाहते हैं कि इस लोन को हम फोरक्लोज कर देते हैं ताकि यहाँ से टेंशन खत्म हो जाएगी, बार बार ईएमआई भरने से बच जाएंगे अगर आपके पास कहीं से पैसा अरेंज हो जाता है। उसके बाद यहाँ पे जाना बहुत ज़रूरी है कि जब आप जो है लोन लेते हैं, उस लोन चुकाने से पहले यानी कि टाइम से पहले अगर आप उसको फोरक्लोज करते हैं तो बैंक वाले आप लोगों से तीन परसेंट का यहाँ पे भाई फोरक्लोज चार्जेस भी लेते हैं। अगर आपने पचास हज़ार रुपये यहाँ पे लोन पे लिया है तो मान के चलें कि पचास हज़ार रुपये के ऊपर आप लोगों से दोस्तों यहाँ पे तीन परसेंट का फोरक्लोज चार्जेस लिया जाएगा। अब यहाँ पे पचास हज़ार रुपये का तीन परसेंट आप लगा लेना कि कितना परसेंट आप लोगों से फोरक्लोज चार्जेस यहाँ पे लिया जाता है। जितना ज़्यादा अमाउंट होता है उतना ज़्यादा यहाँ पे जो है दोस्तों जो ये फोरक्लोज चार्जेस है आपको जो है लगाया जाता है। वैसे तीन परसेंट ही होगा, इससे ज़्यादा नहीं होगा, बट जब आपका अमाउंट ज़्यादा होता है तो ये जो कैलकुलेशन है काफ़ी बढ़ जाती है दोस्तों। अगर अमाउंट छोटा होता है तो ये कैलकुलेशन कम रहती है, बट रहेगा तीन परसेंट दोस्तों आप यहाँ पे, ठीक है। तो foreclose charges, interest of rate कितना है, टेनर मैक्सिमम कितना मिल जाता है आप लोगों को, यानी कि ईएमआई आप मैक्सिमम कितनी कर सकते हैं, एंड यहाँ से लोन आप कितना ले सकते हैं, कितना आपको टोटल यहाँ पे पे करना पड़ेगा। तो यही सब फैक्टर होता है दोस्तों जब भी आप किसी भी ऐप से लोन लेते हैं। अब देखो ये जो ऐप है, ये जो मेथड है, ये बिल्कुल जेन्युइन है, लीगल है दोस्तों। डायरेक्ट आपको यानी कि बैंक जो है लोन प्रोवाइड कर रहा है, यहाँ पे कोई भी थर्ड पार्टी ऐप नहीं है, कोई भी थर्ड पार्टी यहाँ पे कोई ब्रोकर बीच में नहीं है। तो ईजिली दोस्तों अगर आपको लगता है कि आपको लोन की ज़रूरत है, आपको ऑफर आ रहा है, तो आप जो है यहाँ से दोस्तों आंखें बंद करके लोन ले सकते हैं, कोई इशू नहीं आएगा।
अगर आपको इमरजेंसी है, ज़रूरी है, तब आप यहाँ से लोन उठा लो, आपको कोई भी परेशानी नहीं होगी। बट अगर आपको ज़रूरत नहीं है तो मैं आपको यही सलाह दूंगा दोस्तों, मेरे की तरह आप भी लोन मत यहाँ पे लेना, ठीक है। जब आपको ज़रूरत नहीं है तो आप लोन की ट्राई मत करना यहाँ से, ठीक है, क्योंकि देखो आपको कुछ ना कुछ परसेंट एक्स्ट्रा आपको लोन यहाँ पे देना पड़ रहा है। अगर आप पचास हज़ार रुपये अमाउंट यहाँ पे पिकअप कर रहे हैं तो दो साल के अंदर आठ हज़ार रुपये आप लोगों से एक्स्ट्रा लिया भी जा रहा है। इसके साथ साथ दोस्तों आपको काफ़ी हरासमेंट्स भी होती हैं। बट अगर आपको लगता है कि आप, आपने अभी तक लोन कभी लिया नहीं है, बट आपको थोड़े बहुत पैसे की अमाउंट की ज़रूरत है, तो आप यहाँ से लोन ले सकते हैं। इससे क्या आपका सिबिल में भी फ़र्क पड़ेगा। अगर आप लोन लेते हैं तो आपका सिबिल भी अच्छा होगा, ये नहीं है कि आपका सिबिल ख़राब होगा, आपका क्रेडिट स्कोर जो है अच्छा होगा और इसके बेस पे आपको अच्छे अच्छे जो क्रेडिट कार्ड है बैंकों की तरफ से ऑफर भी आने लगते हैं दोस्तों। तो ये थी जो तो दोस्तों ये थी जानकारी Axis Bank के personal loan के बारे में। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो, तो वीडियो को लाइक जरूर करना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।